हालांकि कल से ही स्टार्ट कर दिया था, लेकिन वैसे आज कर रहा हूं मैं इसको। अरे क्या हो गया, यूनिट एंड measurement, इकाई व मापन है भाई। ये आपका पहला चैप्टर है, इसको आज खत्म करेंगे। करें भी स्टार्ट? योगेश स्टार्ट है, चलो स्टार्ट करते हैं अभी यूनिट और measurement से। पिछली जो क्लास थी उसको मैं थोड़ा रिकैप करवा देता हूं ताकि आपको सारा का सारा एक मिनट के लिए क्लियर हो जाए। अपन physics स्टार्ट की थी और physics स्टार्ट करते ही जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी उसके बारे में अपन डिस्कस कर रहे थे, यूनिट एंड measurement के बारे में। क्या था यूनिट एंड measurement भी? किसी भी चीज को अगर पहचान देनी है तो उसको मेजर करना पड़ेगा और उसको यूनिट देनी पड़ेगी। एक सिंपल कंसेप्ट था भी। अगर मैं कहता हूं कि ये जो कमरा है ये 20 मीटर लंबा है, मैं क्या कहता हूं, इस कमरे की लंबाई कितनी है भाई? 20 मीटर है। केवल ये ही तीन चीज सीखनी है इस चैप्टर में और कुछ नहीं सीखना है भी। इसके अंदर तीन चीजें आपको दिख रही हैं, एक लंबाई, एक 20 और एक मीटर। एक भी चीज को अगर मैं गायब कर दूं तो ये मतलब जो ये क्वांटिटी है ये सेटिस्फाइड नहीं होगी। भाई अगर मैं कहता हूं कि इस कमरे की लंबाई 20 है तो आप कहोगे कि क्या 20 है। मैं कहता हूं ये कमरा 20 मीटर है तो आप कहोगे लंबाई है या चौड़ाई है या ऊंचाई है। मैं कहता हूं ये कमरे की लंबाई मीटर है, ये इनकी measurement नहीं दी। इसमें आपको तीन चीज दिख रही हैं, एक तो ये वाली चीज है, ये है आपकी लंबाई, ये लंबाई जो है ये क्या आपकी क्वांटिटी है जिसको अपन राशि कहते हैं। आज अपन राशि करेंगे, कितने प्रकार की राशि होती है। उसके बाद ये जो दिख रहा है 20, ये इसकी measurement है भी कितना मेजर किया गया है। और ये जो मीटर दिख रहा है ये इसकी यूनिट है, यूनिट का मतलब इकाई है। ये सारी चीजें अपन कर चुके हैं। मैंने कल आपको बताया था यूनिट जो होती है वो टू टाइप्स की होती हैं। यूनिट क्या कर रही है, ये जो यूनिट है ये किसको पहचान रही है, ये आपके measurement या लंबाई की पहचान कर रही है। ये मेनली दो प्रकार की होती है, एक फंडामेंटल और दूसरी डेराइव्ड यूनिट। फंडामेंटल का मतलब मूल इकाइयां जिनमें कोई बदलाव संभव ना हो, ठीक है, और डेराइव्ड का मतलब जो फंडामेंटल से बने वो डेराइव्ड है। उसके बाद फंडामेंटल में मैंने आपको बताया था कि फंडामेंटल मेनली मुख्य तीन यूनिट होती हैं जिनके ऊपर पूरी physics है। कल मैंने आपको समझाया था तीन फंडामेंटल यूनिट कौन कौन से बताई थी, एम, एल और टी, मास, लेंथ और टाइम। मास को हमेशा किसमें मेजर करेंगे अपन, टाइम को हमेशा किसमें मेजर करेंगे, सॉरी टाइम इधर है सेकंड, और लेंथ को किसमें मेजर करेंगे? मीटर। और इन ही तीन यूनिट के ऊपर क्या बनाया था मैंने? डायमेंशनल फार्मूला। मेरे हिसाब से कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसको डायमेंशनल फार्मूला नहीं आता, ठीक है। अगर वो क्लास मिस होगी तो कल वाली देख लेना, आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो मीटर ये जो है आपका लेंथ है, मास है और टाइम है, इनके ऊपर आगे अपन चलेंगे। पूरी physics किन के ऊपर चलेगी? ये तीन फंडामेंटल यूनिट है। उसके बाद चार और फंडामेंटल यूनिट मैंने आपको बताई थी, टेम्परेचर की केल्विन, ज्योति तीव्रता की कैंडेला, पदार्थ की मात्रा की मोल और विद्युत धारा की इलेक्ट्रिक करंट की एम्पियर। और दो और फंडामेंटल यूनिट बताई थी जिनमें कौन कौन थी आपकी? सॉलिड एंगल और प्लेन एंगल, ठीक है। कल वाला जिसने नहीं देखा तो आपको शायद आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, आप देख लेना, जो ऑनलाइन भी जाता है ये ऑफलाइन भी जाता है, ठीक है। उसमें आप पूरा का पूरा कर लेना कल वाला, क्योंकि कल वाला बेस था भाई, बिल्कुल जीरो से मैंने आपको physics स्टार्ट करवाई थी। आज थोड़ा ऊपर चलेंगे अपन, उससे उससे थोड़ा ऊपर चलेंगे। चलिए मैं आपको चेक कर लेता हूं एक मिनट के लिए। आप जल्दी मेरे को डायमेंशनल फार्मूला बना के दिखाओगे और डेराइव्ड यूनिट बना के दिखाओगे। किसकी भी? दाब की बनाओ भाई, दाब यानी कि प्रेशर। जल्दी मैं देखना चाहता हूं कि कितने स्टूडेंट जो है वो सीख पाए हैं कल कुछ चीजें। देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बताई थी, किसी भी चीज की यूनिट बनाने के लिए सबसे पहले उसके की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि ये चीज है क्या, प्रेशर क्या है। भाई मैं कहता हूं ये प्रेशर लगा रहा हूं भाई मैं, देखो ये प्रेशर लगाया भाई, मैंने फोर्स लगाया और किसी एक एरिया पे लगाया। क्या मैं कह सकता हूं फोर्स अपॉन एरिया जो होता है वो आपका प्रेशर होता है? भाई यही तो कह रहा हूं मैं, फोर्स अपॉन लगा दो, अब तो कुछ है ही नहीं। फोर्स का निकालना सिखाया था मैंने, एरिया आपको पता ही है क्या होता है। मेरे को जल्दी ये बताओ किस किस को ये नहीं आया, नहीं आया तो कल वाली क्लास जरूर देख लेना भाई। ये चीज किस किस को नहीं आई, मैंने आपको जीरो से सिखाया था मैंने। मैं सबसे पहले आपको डिस्टेंस बताई, डिस्प्लेसमेंट बताई, वेलोसिटी बताई, एक्सेलरेशन बताया, फिर आपको फोर्स बताया, ताकि आप जीरो से आगे तक चलो, ठीक है। तो इधर आप अगर करोगे, जिसने नहीं किया वो नहीं कर पाएगा और जिसने किया है वो चुटकियों में कर जाएगा। फोर्स होता मास इंटू एक्सेलरेशन, मास होता किलोग्राम, एक्सेलरेशन होता मीटर पर सेकंड स्क्वायर। माइनस करना पड़ेगा इसको, पर सेकंड है तो ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। इधर एरिया क्या होता है? मीटर का स्क्वायर। मैं इधर देखूंगा एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा, ये मीटर गया इससे, अब ये मीटर कहां जाएगा? ऊपर, ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स स्क्वायर। ये इसकी क्या आ गई? डेराइव्ड यूनिट आ गई। अब इसका डायमेंशनल फार्मूला बनाऊंगा तो क्या रखना पड़ेगा मेरे को? एम एल और टी। एम कितना? वन, एल कितना? माइनस वन, वन माइनस वन और टी माइनस टू। इससे सिंपल मेरे हिसाब से कुछ नहीं हो सकता। मैं फिर आपको बता रहा हूं, physics सिंपल करनी है ना, वो वाला टाइम गया भाई। वन लाइनर क्वेश्चन रट लो, काम चल जाएगा। आपको मैं हर एक चीज करवाऊंगा, बेस से लेकर न्यूमेरिकल तक करवाऊंगा भाई। अपने जितने भी न्यूमेरिकल बनेंगे physics में, क्योंकि आजकल आपने देखा होगा हरियाणा ले लो चाहे कोई भी एग्जाम ले लो, न्यूमेरिकल भी आ रहे हैं। न्यूमेरिकल का मतलब जैसे मैथ में सवाल होते हैं ना, क्वेश्चन होते हैं, सेम वैसे ही physics में भी सवाल होते हैं, आप ये मान के चलो वो वाले physics में भी करेंगे अपन, लेकिन उससे पहले आपको उसकी थ्योरी को जानना जरूरी है। स्टार्ट करें भी, आज का स्टार्ट करते हैं अपन यूनिट एंड measurement से। यूनिट एंड measurement से स्टार्ट करते हैं। चलिएगा भाई, ज्यादा समय ना लगाते हुए, कल मैंने आपको यूनिट के बारे में बता दिया था। अब यूनिट की कुछ पद्धतियां होती हैं। हुआ क्या, देखो मैं आपको बताता हूं। इस टॉपिक का नाम मैं लिख रहा हूं इकाइयों की, इकाइयों की पद्धतियां, मोड ऑफ यूनिट्स। अपन यूनिट्स को किन किन मोड में लिख सकते हैं, भी किस किस प्रकार से इसको बता सकते हैं यूनिट को। देखो मैं आपको बताता हूं यूनिट। देखिए हुआ क्या, आप नॉर्मली एक बात देखो भाई, आप दूध लाते हो, मिल्क लाते हो, किस में लाते हो? किलोग्राम में लाते हो, लीटर में? कुछ ऐसे मिलेंगे जो किलोग्राम में लाते हुए मिलेंगे, देखना है ना। अरे हो, कुछ किलोग्राम में दूध को लाते हैं, कुछ लीटर में दूध को लाते हैं, लेकिन एक फर्क समझना, लीटर में तो 900 ग्राम होता है, तो ये तो कम हो गया। लीटर वाले जो लाते हैं वो, इसका मतलब वो तो लॉस में जाते हैं, और जो किलोग्राम में लाते हैं वो 100 ग्राम में फालतू लेके आते हैं। भाई सिंपल सी बात है, यही तो है। मैंने आपको कहा, फिर सुनना मेरी बात, मैं एक सिंपल कंसेप्ट बता रहा हूं। आपके घर में ही हम दूध लाते हैं, कितने रुपए किलो दूध है, किलो का रेट है वो। जब मार्केट में रेट निकलता है वो किसका निकलता है? किलो का। भाई गांव में आपने देखा होगा कि भाई दूध जो वो 60 रुपए किलो मिला है भाई, ऐसा ही तो है, 65 मिले, 70 मिले है। लेकिन अब अगर मैं इसको लीटर में दूं तो ये तो महंगा पड़ गया, क्योंकि लीटर में तो 900 ग्राम हो सकता। ये बात किसको नहीं पता कि लीटर में 900 ग्राम होता है? नहीं पता तो सुन लो, एक लीटर किसके बराबर होता है? लगभग 900 ग्राम के बराबर होता है। इसका मतलब तो इतने रुपए में कम आया आपके पास, आया ही नहीं है। सेम ऐसे ही विश्व में, पूरे वर्ल्ड में एक प्रॉब्लम आई इन पद्धतियों को लेकर। क्या था पद्धतियों का सिस्टम, क्या था मैं बताता हूं। जैसे कि अमेरिका जैसी कंपनियां जो थी वो एमकेएस पद्धति यूज करती थी। कौन सी पद्धति यूज करती थी मैं बताऊंगा, एमकेएस पद्धति क्या होती है। कुछ यूरोपियन कंट्री जो थी वो सीजीएस पद्धति यूज करती थी।
कुछ मतलब अरब कंट्री जो थी वो एफपीएस पद्धति यूज करती थी। विश्व में मेनली तीन पद्धति प्रचलित थी। कितनी पद्धति? तीन पद्धति। अब ये है क्या पद्धति, मैं आपको बताता हूं। ये है, ये जो होता है ये होता है मीटर, के का मतलब किलोग्राम और एस का मतलब सेकंड। मतलब इधर वाली जितनी भी चीजें लिखी हुई हैं, इधर वाली जितनी भी चीजें लिखी हुई हैं वो क्या है? लेंथ है। बीच वाली जितने भी चीजें लिखी हुई हैं वो क्या है? मास है। और इधर वाली जितनी भी चीजें लिखी हुई हैं वो क्या है? टाइम है। यानी कि एमकेएस पद्धति वो पद्धति है जिस पद्धति में लेंथ को मीटर में, मास को और टाइम को सेकंड में मापते हैं, उस पद्धति को क्या कहते हैं? एमकेएस पद्धति कहते हैं। ध्यान देना भाई, इधर ध्यान देने योग्य बात है। अब आप एक बात बताओ, एक को मास को किसमें लिख रहे हैं अपन? मीटर, किलोग्राम और सेकंड में माप रहे हैं। सीजीएस देखना, लेंथ को किसमें? सेंटीमीटर, मास को कितने? ग्राम, और टाइम को किसमें? फर्क आ गया भाई, देखना फर्क आ गया या नहीं आ गया? मीटर बड़ा होता है, सेंटीमीटर छोटा होता है। इधर देखना ये कंट्रियां कुछ और ही कर रही हैं, फुट, पाउंड और तीसरी क्या भी सेकंड। आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन कि एमपी एफपीएस पद्धति जो होती है उसमें को लेंथ को किसमें मापते हैं, ऐसे करके क्वेश्चन पूछ सकता है। इस इतने आसान क्वेश्चन आपसे अब नहीं पूछे जाएंगे। क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो मैं आपको बता रहा हूं। अगर पूछे भी जाएं तो बता देना, ऐसे पूछ सकता है कि एमकेएस पद्धति में मास को किसमें मापते हैं, तो एमकेएस, के का मतलब किलोग्राम, ऐसे नहीं पूछे जाएंगे। इधर एक क्वेश्चन दिख रहा है आपको, मेरे को तो दिख रहा है, आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है मेरे को पता नहीं, क्या क्वेश्चन दिखने को मिल रहा है। अलग से ये क्वेश्चन दिखने को मिल रहा है जो Ssc में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, ऐसी इकाई जो सभी पद्धतियों में समान रही, ऐसी इकाई जो सभी पद्धतियों में, हालांकि ये कभी समान नहीं रहता, केवल physics ने ही इसको समान माना है, नहीं तो हर किसी का समय क्या होता भी अलग अलग, कभी सुख कभी दुख कभी कुछ कभी कुछ, ठीक है। और समय के पास ही समय नहीं है। देखो आज के टाइम की विडंबना देखो, ऐसे मतलब जो जिस बंदे के पास एक्स्ट्रा समय है ना, वो ये मान के चलो वो समय से भी खराब है। समय के पास ही समय नहीं है, वही नहीं रुकता और आप खाली बैठे हो, ठीक है। तो ये सेकंड वाला क्वेश्चन आपको शायद दिख रहा है, ऐसी यूनिट, ऐसी यूनिट जो किसी पद्धति में, जो किसी भी पद्धति में, पद्धति में चेंज नहीं होती, उसको अपन क्या कहते हैं? सेकंड कहते हैं। अब देखो एक प्रॉब्लम क्रिएट होगी, प्रॉब्लम ये क्रिएट हुई, अलग अलग लोग अलग अलग यूनिट लेने लगे। हुआ क्या, इसलिए सुनना मेरी बात, चार बातें लिखूंगा, चारों क्वेश्चन है। 1971 में कब बेटा विश्व स्तरीय सम्मेलन हुआ, कहां पर भाई? पेरिस में। कहां पर हुआ भाई? पेरिस में सम्मेलन हुआ भाई। इससे बात न लेकर, इससे सिस्टम न लेकर भाई बहुत गड़बड़ होगी है, सब सिस्टम क्या हो रहा है, खराब हो रखा है। तो इस बात को लेकर पेरिस किसकी राजधानी है? फ्रांस की। तो ये बात याद रखना, फ्रांस के पेरिस शहर में क्या हुआ, अभी एक सम्मेलन हुआ कि भाई एक जो है ट्रीटमेंट किया जाए भाई इसका, ऐसे तो नहीं चलेगा, ऐसे तो नहीं चलेगा। तो इसलिए इन सभी का एक ट्रीटमेंट किया गया कि इन यूनिट्स को क्या कर दिया गया, खत्म। जब अंतरराष्ट्रीय स्तर पर नाम लिया जाएगा तो एक यूनिट का नाम लिया जाएगा जिसका नाम क्या भाई, SI unit, SI standard international unit. जब वैश्विक स्तर पर नाम होगा तो कौन सी यूनिट का नाम लिया जाएगा, एसआई का नाम लिया जाएगा। तो हम जब भी कभी यूनिट पढ़ते हैं ना, तो यूनिट में कौन सी यूनिट पढ़ते हैं, एसआई यूनिट पढ़ते हैं। कभी और कोई यूनिट, नॉर्मली छोटी मोटी तो यूनिट पढ़ते हैं, लेकिन मेनली किसको पढ़ते हैं, एसआई यूनिट को पढ़ते हैं। एसआई का मतलब जिसको विश्व मानता हो, विश्व स्तरीय मानता हो। और इसीलिए ये जो पेरिस जो था ना, पेरिस, यहीं पर क्या बना दिया गया, नाप तोल का मुख्यालय, तोल का मुख्यालय। ये अभी Ssc में क्वेश्चन पूछा गया था, नाप तोल का मुख्यालय कहां पर मौजूद है। ठीक है, चाहे आप ये स्टेटिक जीके में ले लो, चाहे आप इसको Science में इंक्लूड कर लो। 1971 में पेरिस के शहर में नापतोल का मुख्यालय स्थापित कर दिया गया और विश्व स्तर पर कौन सी यूनिट मान ली गई, SI unit. Question is that SI unit क्या है, क्वेश्चन क्या है, एसआई यूनिट क्या है। कई बार क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि सर एसआई यूनिट कौन सी पद्धति पर अपनाएगी, इसकी भी कोई पद्धति है क्या? जी बिल्कुल है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो भी चीज होगी वो किसमें होगी, एम एल और टी में होगी। तो एसआई यूनिट को किसमें मापते हैं? तो भाई इस सम्मेलन में एक डिसीजन किया गया कि ये जो यूनिट है ना, ये एमकेएस पद्धति, इसको हूबहू कॉपी कर लिया गया किसके अंदर भाई, एसआई। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि एसआई यूनिट जो है किस यूनिट या किस पद्धति पर आधारित है। तो एसआई यूनिट जो है किस पद्धति पर आधारित है बेटा, किस पर आधारित है, एमकेएस। क्लियर अभी? अब देखो मैं चार क्वेश्चन यहां पर लिख रहा हूं ताकि आपका एक मतलब जो सारा का सारा चीजें जो हैं ये क्लियर हो जाएं। चार क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं यहां पर, जिसको आंसर आता है वो बता देना, बहुत आसान है, बिल्कुल आसान है। देखिए एक मैं कहता हूं बल यानी कि फोर्स की एसआई यूनिट, एक मैं कहता हूं बल यानी फोर्स की एमकेएस यूनिट, एक मैं कहता हूं बल की सीजीएस यूनिट, एक मैं कहता हूं बल की एफपीएस यूनिट क्या है। पहले अलग अलग यूनिट होती थी, आजकल ये क्वेश्चन आ जाते हैं, बल के बारे में पूछ लिया जाता है क्योंकि फोर्स physics की मां है, मैं आपको बता चुका हूं, हर जगह काम आएगा ये, इसलिए इंपॉर्टेंट भी बनता है। मां का मतलब मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है, कहीं और कुछ मास हो जाओ। तो बल फोर्स की एसआई यूनिट जल्दी जल्दी बता दें भाई, जिसको भी पता है, इससे आसान कुछ नहीं है, सबसे आसान बोले ये तो मैंने। हर एक चीज की एसआई, एमकेएस, सीजीएस और एफपीएस यूनिट होती है, वो अलग बात है, इंपॉर्टेंट क्या चीज है, ठीक है। तो इसमें देखो बल की फोर्स की क्या है भाई, सबको पता है न्यूटन इसकी, तो न्यूटन साहब ने इसको दिया था, तो न्यूटन इसकी एसआई यूनिट है। एमकेएस, एमकेएस है डाइन, अरे मैंने अभी अभी बताया है, सोच के तो देख एक बार, किसके ऊपर है, एमकेएस के ऊपर, तो इसकी यही रहेगी, सेम रहेगी, ठीक है। सीजीएस जो अभी अभी तू बता रहा था, dyne, CGS dyne. FPS pounds, क्या है, पाउंड्स, इसको पाउंड्स भी बोल देते हैं, पाउंड्स, ठीक है। तो ये चार यूनिट है, आपको पता होना चाहिए। मेरे हिसाब से पद्धतियों से आप कभी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे, करोगे भी? मैंने दो चीज करवाई अब तक, एक तो करवाई है टाइप ऑफ यूनिट्स, दूसरी क्या करवाई है, यूनिट की पद्धतियां। अब कुछ चीजें मैं आपको ना एक्स्ट्रा होमवर्क के रूप में भी दूंगा, आपको पीडीएफ भी दे दूंगा, टेंशन मत ले लेना। देखना क्या होता है, पद्धतियों से कई बार क्वेश्चन आ जाता है, क्योंकि ग्राम सचिव पटवारी का एग्जाम है, तो इसमें हो सकता है मापन से छोटे मापन और बड़े मापन आपसे पूछ लिए जाए। मैं इधर लिख रहा हूं लेंथ, इधर क्या लिख रहा हूं, यहां पर मैं लिख रहा हूं मास द्रव्यमान, और यहां पर मैं लिख रहा हूं टाइम। जैसे लेंथ है, लेंथ की छोटी और बड़ी यूनिट पूछ सकता है। छोटी बड़ी का मतलब सबसे बड़ी कौन है, सबसे छोटी कौन है। या फिर आपने देखा होगा मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, कितने किलोमीटर होते हैं, कितना वो होता है, ये सारा जितनी भी यूनिट्स है ना, इनको कहीं से भी उठाओ सब करो। फुट में कितने इंच होते हैं, इंच में कितने फुट होते हैं, फुट से कितना मीटर बनता है, ये सारा का सारा सिस्टम, ये छोटी से बड़ी यूनिट। कुछ महत्वपूर्ण यूनिट्स मैं करवा रहा हूं यहां पर। महत्वपूर्ण में कौन है, पहले तो लेंथ की सबसे बड़ी करवाता हूं मैं। क्या करवाता हूं, सबसे बड़ी, लार्जेस्ट यूनिट भी सबसे बड़ा क्या है अभी लेंथ को मेजर करने के लिए। मेनली आपने सुना भी होगा, तीन यूनिट, तीन चीजों के बारे में सुना होगा। एक तो प्रकाश वर्ष सुना है, लाइट ईयर जिसको अपन बोलते हैं। एक आपने सुना होगा पारसेक, एक आपने सुना होगा खगोलीय दूरी। इन तीनों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है बेटा। ये तीनों बड़ी यूनिट हैं, लंबाई की बहुत बड़ी यूनिट है ये। इनमें सबसे बड़ी कौन है वो मैं बताऊंगा, लेकिन कई बार क्या होता है एग्जाम में ये नहीं आती तो इसको आंसर मानना पड़ता है, ये दोनों नहीं आती तो किसको आंसर मानना पड़ता है, इसको। आज मैं कंफ्यूजन ही दूर कर देता हूं किसका मान कितना होता है, किसका मान कितना होता है। सबसे पहले आ जाओ प्रकाश वर्ष के बारे में, क्योंकि इसका तो मान ही पूछ लिया जाता है, पूछ लिया जाता है प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है, nine point four six into ten raise to power fifteen metre. इतने मतलब आप मान कर चलो नौ का आगे बहुत ज्यादा जीरो मीटर, ठीक है। क्या हो गया, किलोमीटर कर दे इसको, क्या कर दे, ले इधर ही कर देता हूं, nine point four six into ten raise to power fifteen किल ना ट्वेल्व किलोमीटर। क्यों हुआ, समझ सकते हो इस बात को? इसीलिए मैंने कहा छोटी यूनिट करो। एक हजार मीटर बराबर होता है किसका, एक किलोमीटर। एक हजार का मतलब दस की पावर तीन, और दस की पावर तीन क्या हो जाएगी, कम। बोलो हाँ या ना? तो छोटी से बड़ी सारी यूनिट करना, टेंशन नहीं लेनी है, मैं मीटर में बता रहा हूं। किलोमीटर करना है तो तीन कम कर लेना, तीन कम कर लेना। पारसेक, पारसेक three point two six into ten raise to power sixteen metre. Kilometre करना है तो तेरह कर देना भाई, three point two six into ten raise to power sixteen metre. उसके बाद one point four nine six into ten raise to power eleven metre. ये किसकी दूरी है, एयू की। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कौन बड़ा? अरे अब भी प्रकाश वर्ष बड़ा कर रहे हो, अरे इसमें तो एक ज्यादा है, ये सोलह है वो पंद्रह है, एक पूरी जीरो ज्यादा लग रही है। अरे मैं कहता हूं एक हजार ये बड़ा, देखना ये बड़ा या फिर ये बड़ा, कौन सा बड़ा? अरे सिंपल सी बात, ये दस हजार है, दस की पावर चार है, ये दस की पावर तीन है, तो दस की पावर चार बड़ा है। तो सबसे बड़ा कौन है भाई? दूरी की सबसे बड़ी यूनिट अगर आपसे पूछ ली जाए तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, पारसेक होना चाहिए। ठीक है, कहां यूज करी जाएगी भाई इतनी बड़ी यूनिट? अब है तो ये तो है कोई कमरे की लंबाई को मापने के लिए पारसेक यूज कर दोगे, ये तो इतना मीटर बराबर हो गया, पारसेक कहां से यूज करोगे? ठीक है, इसके लिए तो मीटर किलोमीटर में काम चल जाएगा। ये बड़ी बड़ी जो बड़े बड़े ग्रह होते हैं, दूर दूर होते हैं, सूर्य चंद्रमा, इनकी लंबाई मापने के लिए, ग्रहों की लंबाई मापने के लिए इन तीनों का प्रयोग किया जाता है, ग्रहों की लंबाई मापने के लिए दूर दूर।
इधर प्रकाश वर्ष एक क्वेश्चन आता कई बार, आजकल तो नहीं आएगा मे बी। एक वर्ष में तय की गई, प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाती है? प्रकाश वर्ष कहलाती है। एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाती है? अच्छा एक चीज नोट करना, कई बार एक क्वेश्चन आता है, प्रकाश वर्ष किसकी दूरी, किसकी इकाई है, किसकी है? कहीं आप प्रकाश और वर्ष सोचकर ना समय की मत कर देना, ये किसकी है? दूरी की इकाई है। किसकी इकाई है? उसके बाद एक मैं सबसे छोटी और बता देता हूं, सबसे छोटी, और आप खुद कर लेना, मैं डाल दूंगा उसको पीडीएफ में डाल दूंगा, समझाने का कुछ नहीं है, सारी चीजें आपको करनी है। मीटर में इतने किलोमीटर हैं, फुट में इतने इंच, इंच में इतने, समझ रहे हो ना? ये सारी चीज measurement, measurement. कल ही को आप पटवारी लग गए तो वहां पर क्या करनी पड़ेगी आपको? measurement करनी पड़ेगी। तो ये नापतोल सारा का सारा कर लेना, मैं बस physics के दृष्टि से आपको बता रहा हूं, और सारी आप कर लेना। सबसे छोटी यूनिट, इससे छोटी हो ही नहीं सकती, वो कौन है भाई? फर्मी, दस की पावर माइनस पंद्रह, सबसे छोटी है भाई ये, सबसे छोटी, इससे छोटा नहीं हो सकता भाई। मीटर भाई, दस की पावर माइनस पंद्रह, मतलब एक बटे दस की पावर पंद्रह। इसको मैं और क्या लिख सकता हूं? पावर मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में जाएगी तो प्लस में हो जाएगी। वन के नीचे दस की पावर पंद्रह लिख सकता हूं, ये लेंथ की होगी। एक मिनट, मास की बतानी पड़ेगी क्या? ये किलोग्राम, ग्राम, ठीक है, ये सब है ना आप कर लेना खुद ही, ठीक है। क्वांटिटी measurement की मैं इसको डाल दूंगा, इनमें समय मतलब खराब करने मेरे को नहीं लग रहा समय खराब करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि मेरे को पंद्रह से पंद्रह मैक्सिमम ही क्लास लूंगा, पंद्रह से बीस क्लास में इसको खत्म करना physics को, ठीक है। चलिएगा, टाइम, समय, समय सभी को पता है, सेकंड में इतने और इतने वो, ये सारी जो, जो, जो समय वाली हैं ये सारे के सारे आप कर लेना। क्या चंद्र और चंद्रमास क्या होता है, सूर्यमास क्या होता है, ये सारे के सारे जो है मैं आपको डाल दूंगा, एक टेबल सी डाल दूंगा, उस टेबल से आप करते रहना, ठीक है ना भाई। नहीं खराब करना है ना समय। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, जल्दी, ज्यादा समय नहीं खराब करेंगे, कुछ प्रैक्टिस करवा दूंगा मैं आपको ताकि आपको समझ में आ जाए। एक चीज रह रखी है, राशि, क्वांटिटी नहीं है ना राशि। चलिए राशि के बारे में बता देता हूं। क्वांटिटी, हालांकि इससे क्वेश्चन आजकल नहीं आ रहे हैं। राशि भी, जो भी चीज आप देखते हो ना, ये सारी राशि है, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, दाब, प्रेशर, बल, फोर्स, सारी जितनी भी चीजों के नाम, जिस भी चीज को मेजर करते हो, किसको मेजर करते हो? क्वांटिटी को मेजर करते हो। मेजर किसको करते हो? तो क्या मैं लिख सकता हूं जिसको मेजर किया जाता है? अरे बोलो, जिसको मापा जाता है, क्या कहलाता है? ये कई बार डेफिनेशन पहले आदम जमाने में 2015-16 के टाइम में आ जाया करती, आजकल स्टैंडर्ड एग्जाम का अच्छा हो चुका है, ऐसे क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेंगे। चलिएगा, क्वांटिटी कितने प्रकार की होती है, कौन सी क्वांटिटी कैसी होती है, वो उसके ऊपर बात करता हूं मैं। देखिए क्वांटिटी मेनली कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? तीन क्वांटिटी। कौन कौन सी? वेक्टर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी, एक मिनट के लिए जो हिंदी मीडियम वाला इसकी एग्जैक्ट हिंदी बता दे भाई, और टेंसर क्वांटिटी। कोई बता सकता है क्या? वेक्टर को अदिश, सदिश, कैसी सदिश? मैं आपको ही देख रहा था। स्केलर को अदिश। अब बच्चे सोचते क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या करते हैं, मैं बताता हूं, यहीं पर वो गलती करते हैं। इसकी डेफिनेशन समझ लेंगे। सदिश, सदिश का मतलब जिसके पास क्या है, जिसके पास क्या है, दिशा है, डायरेक्शन है। जिसके पास क्या है, दिशा है, और मैग्नीट्यूड है, परिमाण है, वजूद है। परिमाण क्या होता है? वजूद है। मतलब किसी भी राशि के पास अगर दिशा है तो उसको क्या कहते हैं अपन? वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। और जिसके पास दिशा नहीं है उसको अपन क्या कहते हैं? स्केलर। और इनसे हटकर है टेंसर। टेंसर आजकल हरियाणा में एक दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, पहले नहीं पूछे जाते थे। अब यही गलती करते हैं हम, दिशा। दिशा का मतलब आप सोचते हो उत्तर, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण, ऐसा सोचते होगे? नहीं, दिशा का मतलब है जिसके पास रिजल्ट है। क्या है? रिजल्ट है, कहीं जाने का सूचीबद्ध हो रहा है। जैसे मैं कहता हूं, देखो मैं, मैं कहता हूं मैं जाता हूं, आपके मन में क्वेश्चन आएगा कहां जा रहे हैं सर, भाई कहां जा रहे हो, मतलब वो कैसी है? अदिश, अदिश, क्योंकि मेरे पास किसी भी प्रकार का कोई रिजल्ट नहीं है, मैं कहां जा रहा हूं, कुछ ना कुछ क्वेश्चन पुट हो रहा है। बट मैं यहीं पर यह कहता हूं कि मैं अकेडमी जाता हूं। अब आप बिल्कुल क्लियर हो गए कि सर ने बता दिया है, दिशा उसकी दे दी है। जरूरी नहीं है कि मैं कहूं उत्तर में जाता हूं, पूर्व में जाता हूं, नहीं। तो दिशा का मतलब क्या है मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। कहीं नाउन सोच लो दिशा को, दिशा लड़की का नाम, ठीक है। अब देखना बिल्कुल सिंपल तरीके से क्लियर हो जाएंगी सारी चीजें। जिस भी राशि में आपको दिशा दिख रही है उसी को किस में ठोक दो? वेक्टर में। एक बात याद रखो, डिस्टेंस के पास दिशा थी? अरे बताओ, जब मैंने दूरी करवाई थी आपको तो कहीं से भी कहीं पर चला गया था मैं, थी तो भाई दूरी कैसी राशि हो जाएगी?
अब मैंने दूसरी आपको बताई थी विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस थी, इसके पास क्या थी? विस्थापन किसमें चली जाएगी? एक बात याद रखो, अब एक बात बताओ भाई, जो भी दिशा के साथ जागा, विस्थापन के साथ जो भी चीज जाओगी वो कैसी बन जाएगी? वेक्टर बन जाएगी। जहां कहीं भी इसका रोल आ रहा है उसमें किसको ठोक दो? अब देखो कहां कहां रोल हो रहा है। विस्थापन से कौन बनता है? वेग। वेलोसिटी क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, वेग। वेग से क्या बनता है? एक्सेलरेशन। वेलोसिटी अपॉन टाइम क्या होती है? एक्सेलरेशन, यानी कि त्वरण। त्वरण किसको ठोक दो? बल, फोर्स किससे बनता है? मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी कि त्वरण फिर आ गया इसमें, आ गया या नहीं आ गया? यानी कि सारे एक दूसरे से रिलेट करते हुए चल रहे हैं। संवेग कल ही समझाया था मैंने, मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी, फिर वेलोसिटी आ गई। आवेग, impulse, force into time, short time का फोर्स कल करवाया था ना, कोई दिक्कत नहीं है, सारी राशियां आगे भी आएंगी तो मैं उनको बताता चलूंगा आपको, ये स्केलर है या वेक्टर है, लेकिन यहां पर आपको एक कंसेप्ट समझना, वो समझा रहा हूं बस मैं, ठीक है। एक सिंपल बताऊं क्या आपको, बिल्कुल सिंपल बताता हूं। मैं कहता हूं तापमान, कैसी राशि तापमान, क्या तापमान, कितना तापमान, अरे यहीं पर मैं कहता हूं थर्टी डिग्री तापमान, ये कैसी राशि है? मेरे हिसाब से अब समझाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। बोलो आया ना? अरे हाँ या ना? मैं कहता हूं तापमान घट रहा है या बढ़ रहा है, ठीक है। मैं कहता हूं घनत्व हो, डेंसिटी, आप कहोगे सर डेंसिटी है किसी चीज की पड़ी हुई है, कोई दिशा विशा है नहीं। डेंसिटी क्या होती है पता तो होगा, डेंसिटी घनत्व मास अपॉन वॉल्यूम, ऐसे समझ नहीं आएगा। ये बच्चे ना जो भी ये डेफिनेशन रटे रहते हैं ना, बस यही चीज छुड़वानी है आपकी। मैंने आपको कहा physics को फील करो, जितना अच्छे से आप उसको जान पाओगे अंदर से उतना ही अच्छा आपको आएगा, नहीं तो रटते रहना कभी समझ नहीं आएगा। आपने कहा मास, देखो मैं समय खराब करूंगा इसके चक्कर में, चलो कर देता हूं। मास अपॉन वॉल्यूम, समझ नहीं आया, ये होती है डेंसिटी। मास का मतलब होता है, मैंने कल ही बताया था, जितना भी माल मसाला कोई भी वस्तु ले रही इसका मास क्या है, जितना भी मटेरियल इसके अंदर लग रहा है वो उसका मास है। क्या मैं कह सकता हूं मास का मतलब क्या? मास जो भी वस्तु है, ठीक है। वॉल्यूम, इस रूम का वॉल्यूम मतलब जगह घेरना, क्या मैं कह सकता हूं जगह घेरना। और देखो जो चीज बराबर होती है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, और जो नीचे होती है वो इनवर्सली। इनवर्सली का मतलब उल्टा, डायरेक्टली का मतलब सीधा। मतलब जिसका मास ज्यादा उसकी डेंसिटी भी, लेकिन नीचे जिसका वॉल्यूम कम उसकी डेंसिटी सिंपल कंसेप्ट यह है तो बात है। इफ देखो मैं एक सिंपल भाषा में डेंसिटी की डेफिनेशन बताऊं, जो माल मसाला तो ज्यादा ले रही हो लेकिन जगह कम घेर रही हो, उसकी डेंसिटी क्या होगी? फिर कह रहा हूं जो म-, मतलब क्या मटेरियल तो ज्यादा ले रही है लेकिन जगह क्या कर रही है, कम घेर रही है, उसकी डेंसिटी। देखो एक वो बचपन में क्वेश्चन पूछते थे, एक किलो रुई और एक किलो लोहा किसमें वजन ज्यादा? अरे एक दो तो ऐसे भी सोच रहे हैं, अरे एक किलो लोहा और एक किलो रुई, तो आपको लग रहा है जो ये कह रहे हैं ना लोहे में, आपको लग रहा है कि लोहे में वजन ज्यादा है। अरे मैं कह तो दिया एक किलो, वो जो लग रहा है आपको वो किसकी वजह से लग रहा है? डेंसिटी की वजह से। देखो रुई इतनी जगह ले रही है, लोहा इतना है, मतलब इसकी डेंसिटी क्या है, ज्यादा। ये क्या कर रही है, बहुत सी जगह घेर रही है लेकिन मटेरियल नहीं ले रही इतना, लेकिन ये लोहा मटेरियल ज्यादा ले रहा है जगह, तो डेंसिटी का मतलब ये होता है जगह कम और मटेरियल, खेल खत्म, स्केलर क्वांटिटी। लेकिन जो क्वेश्चन आएगा ना वो मैं आपको, हाँ चलो एक वो और बता दूं, मास कैसी राशि है, द्रव्यमान, ठीक है, लेकिन मास के साथ अगर मैं ग्रेविटी को ऐड कर दूं तो ग्रेविटी की तो दिशा हो जाएगी, और मास इंटू ग्रेविटी क्या होता है, भार। वेट कैसी राशि है, एक तो ये जो एग्जाम में आता है, भार और द्रव्यमान सबसे ज्यादा पूछी जाती है, मैं वही बता रहा हूं डायरेक्ट अब जो एग्जाम में आता है, जो एग्जाम में आता है, क्यों आता है उसका रीजन आप समझ सकते होगे, क्योंकि ये दोनों सेम सेम दिख रहे हैं, बच्चे कंफ्यूज होते हैं। एक सुनना, कार्य, शक्ति, ऊर्जा और विद्युत धारा। अरे ये क्या किया मैंने, किसमें लिख दिया, स्केलर में। क्या गलत लिख दिया मैंने? डेफिनेशन के अकॉर्डिंग गलत लिख दिया, क्योंकि कार्य क्या होता है, वर्क, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ये इसके पास तो दिशा है, है या नहीं है, लेकिन मैंने किसमें लिख दिया, रीजन बताऊंगा। पावर, पावर के पास ऑटोमेटिकली डायरेक्शन है, एनर्जी डायरेक्शन है, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रॉन का फ्लो डायरेक्शन है, बट फिर भी मैंने किसमें रख दिया, इसीलिए क्वेश्चन आता है। बेटा जरूरी नहीं है कि दिशा हो वो ही चीज, कैसी राशि हो, वेक्टर हो, उसको वेक्टर लॉ कॉन्सेप्ट को भी फॉलो करना पड़ेगा जब जाके वो कैसी हो पाएगी, वेक्टर नहीं आने देगी अपने अंदर। अब आप कहोगे कि सर जी ये वेक्टर लॉ कॉन्सेप्ट क्या होता है, मैं कहूंगा आपको समझने की जरूरत ही नहीं है, इतना टाइम खराब करोगे इतना आपको कंसेप्ट आता नहीं है। बस ये चार यूनिट याद रखना, जो लगती तो कैसी है वेक्टर, लेकिन होती कैसी है, फिर कह रहा हूं मैं, ये वे राशियां हैं जो लगती तो कैसी हैं अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन, बट होती कैसी हैं, बोलो हाँ या ना।
इधर आ जाओ, टेंसर क्वांटिटी, बहुत अच्छा भी, जो नहीं अदिश है, नहीं सदिश है, नहीं तो ये कह सकता कि दिशा है और नहीं ये कह सकते दिशा नहीं है। इसमें दो ही आती है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है stress and strain. Stress and किसी चीज को खींचना ये स्ट्रेस, और छोड़ देना स्ट्रेन, स्ट्रेस एंड। अब आप मेरे को ये बताओ इसमें दिशा है? है भी, लेकिन वो नहीं भी है, छोड़ दिया। स्ट्रेस एंड स्ट्रेन लग भी रही और नहीं भी लगी। बस आपको कुछ नहीं करना, बस दो नाम लिख लेना, स्ट्रेस और स्ट्रेन जो है वो आपकी कैसी राशि है, टेंसर क्वांटिटी है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो ऐसे ही आएगा, निम्नलिखित में से कौन सी टेंसर है, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश है, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश है, या फिर आपसे कह देगा इनमें से कौन सी सदिश है, या फिर आपसे कह देगा कार्य किस प्रकार की राशि है। बोलो हाँ या ना। चलें, ये यूनिट एंड measurement आपका कंप्लीट होता है। ठीक है, कुछ प्रैक्टिस है जो मैं आपको बता रहा था ना छोटी राशियों से रिलेटेड, मैं उनको क्वेश्चन में ही करवा दूंगा। तो एक मिनट रुकना, मैं मेल खोल लेता हूं, इसमें आएगा क्या? अरे मेल कहां पे है? निचरली नहीं खुल, नहीं आ रहा भाई, देखना भाई, इधर ऐड कर लेते हैं इनको। हाँ पहले यही ले लेते हैं, चलो साथ की साथ करते हुए चलते हैं, जल्दी आप इनके आंसर डाल दो, सही दिख रहा होगा। ठीक है, ठीक है। एक माइक्रोमीटर किसके बराबर है? One micrometer is equal to, देख लेना जल्दी, one micrometer is equal to, micro पूछा है, माइक्रो। सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए माइक्रो पूछा है तो नेगेटिव में होगा, ठीक है, तो ये दो तो आ ही नहीं सकती। ठीक है, दस की पावर माइनस छह, बिल्कुल ठीक है भाई, माइनस छह आएगा माइक्रोमीटर। ठीक है, चलिएगा। विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट यानी कि आई, मैं आपको करवा चुका हूं ये। विद्युत धारा की कैसी यूनिट पूछ रखी है? अच्छा विद्युत आवेश पूछ रखी है क्या? चलो छोड़ो भाई। चार्ज की पूछी है भाई, चार्ज, चार्ज की होती है कूलाम, ये करवाया नहीं मैंने इसलिए इसके अंदर सही है, काम आ जाएगा ये। चार्ज की क्या होती है? कूलाम। ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट की क्या होती है? एम्पियर। केल्विन किसकी होती है? तापमान की। तापमान की क्या होती है? केल्विन। किलोग्राम आपको पता ही, बताने की जरूरत नहीं है। विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट, जल्दी बताओ भाई, डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट मीटर पर सेकंड कैसे हो जाएगा? अरे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है ये तो, शॉर्ट डिस्टेंस है, और डिस्टेंस की क्या होती है? मीटर होती है, तो खाली मीटर हो जाएगा। क्या गलत कर रहे हो? निम्नलिखित में से किस भौतिक मात्रा की इकाई समान है? इक्वल पूछिए भाई, बहुत दिमाग लगेगा फिर जाके आंसर आएगा। मैंने आपको डेराइव्ड यूनिट निकालनी सिखाई थी, निकालनी सिखाई थी, तो जल्दी निकाल के देखो इनमें से कौन सी की समान है। फोर्स और प्रेशर की समान हो सकती है, फोर्स और वर्क की समान हो सकती है, फोर्स और संवेग की, मोमेंटम की। फोर्स की तो किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर थी, आवेग की किलोग्राम मीटर सेकंड इनवर्स होगी, तो सेम नहीं है ये भी। वो करना स्टार्ट कर दो, देख लो, देख के अंदाजा लगेगा या फिर आपको निकालनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि ये मैं चीजें निकल, निकालनी सिखा चुका हूं डायमेंशनल फार्मूले के साथ। इसमें जो ना कार्य और एनर्जी जो होती है ना, इनकी दोनों की क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। जिसको नहीं निकालनी आती वो पहले, पहली क्लास देख लेना, वो निकाल लेना। प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी है, जल्दी बताओ। वन लाइट ईयर किसके बराबर होता है? 9.46 into ten raise to power fifteen metre. प्रतिरोध की एसआई यूनिट क्या है, जल्दी बताओ भाई, प्रतिरोध की एसआई यूनिट क्या है? तो भाई आपका आंसर हो जाएगा ओम। ओम का नियम पता ही होगा आपने, आगे करवाएंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है भाई। चलिएगा, जूल कार्य की है, न्यूटन फोर्स की है, ये वर्क की है, न्यूटन फोर्स की है, और कूलाम आपके टेम्परेचर की है। चलिएगा, सॉरी चार्ज की है। एसआई प्रणाली में प्रतिबल की मात्रा की, अरे ये प्रतिबल क्या होता है भाई, इंग्लिश में तो होगी ना, ए हिंदी मीडियम वालों जल्दी बताओ ये प्रतिबल होता क्या है। प्रतिबल की एक मिनट देखना पड़ेगा भाई इसको, प्रतिबल की मात्रा देखना भाई। प्रतिबल शायद स्ट्रेस होता होगा, स्ट्रेस, स्ट्रेस होता क्या? चलो तो फोर्स अपॉन एरिया कर दो। स्ट्रेस क्या होती है, फोर्स लगाओगे किसी एरिया पर, ठीक है। अगर स्ट्रेस है तो फोर्स बाई एरिया कर दो, और फोर्स की न्यूटन होती है और एरिया की मीटर स्क्वायर होती है, ठीक है। तो इसका आंसर कर देना क्या भी आपका न्यूटन मीटर स्क्वायर। चलिएगा नेक्स्ट लेते हैं अभी, देख लेना भाई, थोड़ा मेरे हिसाब से दिखने में प्रॉब्लम तो नहीं होगी।
चलो भाई जल्दी देख लेना। विद्युत धारा की एसआई यूनिट क्या है, करवा चुका हूं, क्या भी एम्पियर है, कर देना। शक्ति, अब सुनो मेरी बात, पावर की ना तीन चार यूनिट होती हैं, इसके बारे में हर बंदा कंफ्यूज रहता है। पावर, पावर की कई जगह पे वाट भी सुनी होगी, कई जगह पर एचपी भी सुनी होगी, और कई जगह पर आपने क्या भी सुनी होगी, जूल भी सुनी होगी। और नॉर्मली अपनी जो पावर होती है उसको अपन कैलोरी में भी मापते हैं, ये भी देखी होगी आपने, हर जगह पे अलग-अलग यूनिट जो है पावर की आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो कौन सी यूनिट है, देखो what, horse power, joule. Joule तो होगी पावर की एसआई यूनिट, वॉट होगी पावर की इलेक्ट्रिकल यूनिट। जब इलेक्ट्रिकल पावर को नापते हैं तो किसमें मापते हैं, वॉट में। इधर जब देखोगे हॉर्स पावर, ये हो जाएगी भी बड़ी मशीनी शक्ति, किसकी की इकाई है ये, जैसे अपन ट्रैक्टर वगैरह जेसीबी वगैरह लाते हैं ना, तो इतने हॉर्स पावर की है, बहुत ज्यादा शक्ति है किसी चीज में, तो वो क्या होती है, हॉर्स पावर। एक हॉर्स पावर जो होती है वो किसके बराबर होता है, 746 वाट के बराबर होता है। ये भी बात आप याद रखना। नॉर्मली जो अपनी कैलोरी अपन मापते हैं किसमें, कैलोरी में मापते हैं भी, 2400 कैलोरी, 2500 कैलोरी, 2600 कैलोरी मेरे अंदर एनर्जी है वो यूज करता हूं मैं, ठीक है। शक्ति की इकाई क्या है, अभी अभी मैंने आपको बता दी है। दबाव, दाब, किसकी पूछी इसने, दाब की। और मैंने आपको कहा एक भी रटनी नहीं है, मैंने आपको सिखाई थी दाब क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, निकाल लो काम चल जाएगा। फोर्स की क्या होती है, न्यूटन, एरिया की क्या होती है, मीटर स्क्वायर। तो मैं कहता हूं कि किसी भी चीज को आपको निकालने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, जल्दी बोलो। खाली स्थान पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी, लंबाई की यूनिट है, दूरी की यूनिट है भाई, बस सिंपल सी बात है, लाइट ईयर याद रखना, लाइट ईयर किसके बराबर होता है। अच्छा एक बात तो बेटा, इसकी जगह पर हम्म, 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 ठीक है, सूर्य से और उसके बीच में तो ठीक है, ठीक है। अगर ये दे देता कि सबसे बड़ी कौन सी है और पारसेक दे देता तो पारसेक को आंसर करना पड़ता। बल, फोर्स कर दोगे, कर दोगे, चलो न्यूटन बी आंसर आ जाएगा। वोट मैंने आपको बताई दी, कैल्विन आपको बताई दी, किसकी कैल्विन, टेम्परेचर की। पास्कल किसकी होती है, प्रेशर की, प्रेशर की एसआई यूनिट होती है पास्कल, ठीक है। Newton metre square, kilogram inverse square किसकी यूनिट है भाई, बहुत अच्छी यूनिट है भाई, ये तो मेरे हिसाब से नहीं निकल पाएगी आपसे।
ठीक है, नहीं निकल पाएगी क्योंकि अभी आपने डेफिनेशन आपको पता नहीं है, जिस चीज की ये यूनिट है उसकी डेफिनेशन नहीं पता है। वैसे मैं आपको बता देता हूं, कैपिटल जी मेरे को लग रही है, ये निकाल के देखोगे तो कैपिटल जी की मिलेगी। किसकी मिलेगी? कैपिटल जी की मिलेगी, गुरुत्व नितांक की मिलेगी, कांस्टेंट की मिलेगी, इसकी मिलेगी ये। ठीक है, newton metre square kilogram inverse square six point six seven into ten raise to power newton metre square kilogram inverse square. ठीक है, ये इसकी मिलेगी, निकाल लेना। ये निकालनी सीखेंगे भी, जो ये बड़ी यूनिट है ना, ये मैं ये नहीं कहता अभी की अभी आप निकालनी सीखो, अभी छोटी यूनिट्स के ऊपर काम करो आप। कल आपको यूनिट्स निकालनी सिखाई थी, छोटी पे काम करो, उसके बाद निकालनी सीखेंगे अपन। ठीक है, तो मेरे हिसाब से आज की क्लास कई देर होगी समाप्त हुए, तो इनको देख लेना भाई जितने भी हैं आप, सारा का सारा आज के लिए इतना ही, कल करेंगे भी आगे। ठीक है।